हलो फ्रेंज कैसे हो आप लोग मैं हूँ आपकी टीकी और श्वागत करती हूँ आपको मेरे चैनल टीकिस टीप्स और ट्रिक्स पर तो चलिए बिना देर किये टॉपिक के उपर आते हैं ये जो मैं कुर्ती फेहनी हुई हूँ ये वीवा का कुर्ती है तो इसी के उपर ही मैं आज कुछ टीप्स या ट्रिक्स करने वाली हूँ तो चलिए फटा फट बिना देर किये वीडियो सुरू करते हैं हाँ वीडियो सुरू करने से पहले जरूर बोलना चाहूंगे अगर पसंद आला है वीडियो तो लाइक सेर सस्क्राइब करना तो बनता ही है और प्रेस कीजिए गानी तो नोटिफिकेशन आप तक नहीं पहुंचेगा तो फिल चलिए फैंस वीडियो में बने रहिए देखिए यह कुर्ति कुछ इस तरह का है सिर्फ में इस कूर्ति के बारे में बात नहीं करनी हूँ कुछ इस तरह का कूर्ति जो के हमारे पास होता है जो हम डिजाइन के कारण ले तो आते हैं अच्छा लगता है बोलके लेकिन पहनते टाइम बहुत सारे प्रॉब्लम्स का फेस करना पड़ता है हम लोगों को हाँ यह हम भी मानते हैं कि आजकल की ट्रेंड में है यह ट्रांस्परेंट वाला कुर्ति बहुत जन पहनते भी है लेकिन हर किसी की बस की बात नहीं होता है यह मतलब बोडी सौफ करके पहनना हर कोई तो चाहते हैं फेशनवल दिखें और उसके साथ कमपरटबल भी फील करें तो इसके लिए यह कुछ में टीफ्स में आपको बता रही हूँ देखें इसके साथ पहनने के लिए देखें य और यह एक लाइट पीछ में है तो कुर्ती में भी पीछ कलर का प्रिंट है आपको लगता होगा यही सही बेठेगा लेकिन यह सही नहीं है यह चारकॉल कलर का जो है यह इसके साथ परफेक्ट सही बेठता है इनर फेशन के मामले में हमेशा दिखने से ज़्यादा ट्राइ के साथ इसे ट्रांसफरेंट वाला कुर्ती यह तो दो लेयर वाला है कोई-कोई एक लेयर वाला पेहनते हैं लेकिन जो पेहनते हैं पेहनते होंगे लेकिन जो नहीं पेहनते हैं उन लोगे के लिए खास यह टीप से यहां पे जो मैंने यह चारकॉल कलर का सेमिस पहना किसी भी तरब ख्यान देने की जरूरत नहीं है आप फुल एंजोई कर सकते हो कहीं पर भी जा सकते हो हाँ और एक बात मैं बोलना चाहती हूँ इस डार्क कलर के इस तरह के डार्क कलर की कुट्टी के साथ हमेशा स्कीन कलर का ब्रा यूज़ कीजिए बहुत सही बेटता है इतने में ही आज का वीडियो खतम करती हूँ फ्रेंस बाइ टेक केर लव यू फिर मिलते हैं किसी दूसरे वीडियो में टीफ सेंट्रिक्स के साथ